नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पंकज और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं Mahindra ScorpioN के अंदर आपको जो स्टीयरिंग के आसपास जो कंट्रोल्स मिलते हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे you have wiper controls and then right hand side पे आपको मिलते हैं हेडलैम्प्स के controls, indicators and then steering के ऊपर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं बटन्स के, इंफोटेनमेंट सिस्टम को कंट्रोल करने के। तो कैसे इन बटन्स को यूज करना है और आई थिंक इस वीडियो में मैं सारी चीजें कवर करूंगा इसके बारे में। So make sure you watch it till the end. So let's begin.
सबसे पहले हम कवर करेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको जो कंट्रोल दिया हुआ है, ये है आपका वाइपर का कंट्रोल। यहाँ पर बहुत सारी चीजें आप देख सकते हैं, ऑटो मोड है, स्पीड आप कंट्रोल कर सकते हैं वाइपर्स की। Now how to use it exactly. So इसको यूज करने के लिए सबसे पहले uh, यहाँ पर Scorpio N के अंदर आपको दिया हुआ है ऑटो रेन सेंसिंग वाइपर्स। मतलब यह है कि अगर बारिश आती है या कोई भी लिक्विड या पानी uh, की चीज़ जो है आपके शीशे पर पड़ती है तो वाइपर ऑटोमेटिकली उसको क्लीन करने के लिए एक्टिवेट हो जाएगा। नाउ uh, ये जो ये जो मोड है वो स्टिल्ट मोड है, इसमें आपको ऑटो वाइपर ऑन नहीं है, बट अगर आपको ऑन करना है तो आपको इसको हल्का सा नीचे प्रेस करना पड़ेगा और आप इमीडिएटली अगर आप एमआईडी में देखेंगे तो आपको मैसेज भी शो हो जाएगा कि ऑन हो गया है। तो जैसे मैंने इसको नीचे किया, आप देख सकते हैं ऑटो वाइपर ऑन का जो है नोटिफिकेशन मुझे आ गया। सिमिलरली आप इसको ऊपर करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, which is a manual mode. Now अगर आप इसको मैनुअली ही कंट्रोल करना चाहते हैं जैसा कि नॉर्मल गाड़ियों में होता है, तो आपको सेम चीज़ रहेगी यहाँ पर भी। इसको नीचे करेंगे और उसके बाद एक नीचे लाएंगे तो ये देखिए वाइपर्स ऑन हो चुके हैं एंड then further आप इसको नीचे करेंगे तो इसकी स्पीड जो है वो मैक्सिमम हो जाएगी ऐसे। तो ये चीज़ सेम ही रहती है। <clears throat> उसके बाद अगर आपको अपना शीशा क्लीन करना है with one shower of liquid, जो आपका फ्लूइड होता है उसमें, तो आप इसको अपनी तरफ मतलब फॉरवर्ड अपनी तरफ इसको जब प्रेस करेंगे तो एक जो है शावर आएगा एंड then उसके बाद आपका जो शीशा है वो क्लीन होना शुरू हो जाएगा। देखिए मैं इसको ऐसे प्रेस करूंगा और ये देखिए उसके बाद शीशे ने इसको शीशे को जो है वाइपर ने ऑटोमेटिकली क्लीन कर दिया। नाउ अगर आप इसको अच्छी तरह से क्लीन करना चाहते हैं, मतलब अगर ज़्यादा ही गंदा हुआ पड़ा है, तो एक बहुत अच्छा फंक्शन या बटन यहाँ पर दिया है Mahindra ने। अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि दो बार जो है लिक्विड स्प्रे होगा आपके शीशे पर एंड then उसके बाद <clears throat> दोनों बार वाइपर जो है उसको क्लीन करेगा। मे बी शायद आठ या नौ रोटेशंस होते हैं। सो जैसे ही मैं इसको यहाँ पर प्रेस करूंगा इस बटन को, ये किया, ये देखिए पहला लिक्विड आया और उसके बाद वाइपर्स ने ऑटोमेटिकली इसको क्लीन कर दिया ना। वाइपर्स काफ़ी बड़े हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं, तो पूरा शीशा लगभग कवर कर रहे हैं आपका। दोबारा स्प्रे हुआ एंड then उसके बाद शीशा क्लीन हो गया। नाउ यहाँ पर आपको जो ये वाला बटन दिया हुआ है, ये है आपका पीछे का जो आपका वाइपर है उससे शीशा क्लीन अगर आपको करना हो तो जैसे आप इसको करेंगे तो आप देख सकते हैं कि पीछे जो है ये एक्टिवेट हो गया, बट इसकी स्पीड जो है वो बिल्कुल लो पर है इस समय।
ये देखिए सिमिलरली अगर मैं इसको दोबारा से और ऊपर कर दूंगा तो इसकी स्पीड जो है बिल्कुल तेज हो जाती है। ये देखिए, ये बारिश के टाइम पे आप इसको ऐसे कर सकते हैं। सो, इसको वापस हम पोजीशन में ले आते हैं। नाउ अगर आपको पीछे वाला शीशा क्लियर करना है और उसके ऊपर भी आपको वाटर स्प्रे करना है तो आप इसको बैकवर्ड, मतलब आप पीछे की तरफ जो आप इसको पुश करेंगे तो सेम चीज़ जो अभी फ्रंट पे हुई वो पीछे भी होगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मैं इसको पीछे प्रेस करूंगा, ये देखिए लिक्विड आया और उसके बाद शीशा मेरा ऑटोमेटिकली क्लीन हो गया। नाउ जब आप इसको ऑटो मोड में रखेंगे, जैसे आपने ऑटो रेन सेंसर जो है उनको ऑन कर दिया, उसके बाद क्या होगा कि आपके पास ये कंट्रोल्स एक्टिवेट हो जाते हैं। नाउ ये कंट्रोल्स इसकी सेंसिटिविटी जो है उसको कंट्रोल करने के लिए हैं। आप कितनी स्पीड में चाहते हैं कि आपका शीशा क्लीन होता रहे जब बारिश आए, तो ये इसकी स्पीड कंट्रोल करने के लिए है। नीचे सबसे आप देखेंगे तो हाई है, उसके बाद लो है। अगर आप इसको ऑटो पर कर देंगे तो वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लेगा कि क्या स्पीड होनी चाहिए। देन ऑफ करना है एंड देन <clears throat> सबसे ऊपर अगर आप करेंगे तो again this is the I don't know what this mist means, but again this is to control the speed only. So इसको हम यहाँ पर जो है uh, नीचे हाई पर ले आएंगे, या आप इसको ऑटो पर कर दीजिए, which is the I think default setting आपको रखनी चाहिए। चलिए बात करते हैं राइट हैंड साइड पे क्या कंट्रोल्स दिए हुए हैं। तो राइट हैंड साइड पे सबसे पहले तो ये जो बटन है ये डमी है, इसका कोई काम नहीं है। यहाँ पर आपको जो कंट्रोल्स मिलते हैं वो आपके हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स हैं। नाउ यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है ऑफ मोड। तो ऑफ मोड मतलब कि आपको मैनुअली लाइट को ऑन करना पड़ेगा जब अंधेरा हो जाएगा या रात के टाइम पर। आप इसको अगर ऑटो मोड में डाल देंगे, which is this function here auto, तो ऑटो मीन्स कि जैसे ही आप गाड़ी के पास आएंगे, उसका दरवाजा खोलेंगे तो हेडलैम्प्स भी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएंगे। वो डिटेक्ट कर लेते हैं सेंसर्स की अंधेरा हो चुका है, then headlamp should be on. ये जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है आपका पार्किंग लाइट्स का, और सबसे ऊपर जो है आपके मेन लाइट्स ऑन हो जाते हैं। नाउ अगर आप इसको आगे की तरफ करेंगे ऐसे तो ये डिपर मारेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्लू साइन भी आता है, ये देखिए। और अगर आप इसको पीछे की तरफ करेंगे तो ये आपका लो बीम होता है, तो ये हाई बीम, ये आपका लो बीम, राइट। ऊपर की तरफ करेंगे तो आपके राइट सॉरी लेफ्ट साइड के इंडिकेटर चलेंगे, नीचे की तरफ करेंगे तो राइट साइड के इंडिकेटर्स ऑन हो जाएंगे। तो इस तरफ सिर्फ इतना ही है। चलिए बात करते हैं कि आपको स्टीयरिंग के ऊपर क्या क्या मिलता है। तो यहाँ पर जो आपको कंट्रोल दिए हुए हैं वो है, सबसे पहला क्रूज का कंट्रोल है। क्रूज का मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि कैसे इसको यूज करना होता है। सेकंड जो ये वाला बटन है आपका, ये है मेन्यू का बटन। तो आप जैसे इसको प्रेस करेंगे आप देख सकते हैं कि एमआईडी के अंदर आपको जो है ऑप्शंस आ जाएंगे। नाउ यहाँ पर जो है आप इससे इसको अप एंड डाउन कर सकते हैं। देखिए जैसे कि आपके ऑप्शंस चेंज हो रहे हैं, तो जैसे ही इसको आप एंटर प्रेस के यहाँ पे एंटर दिया हुआ राइट, तो जैसे ही आप एंटर करेंगे इसको तो आप एक पर्टिकुलर ऑप्शन मेन्यू के अंदर आ जाएंगे। तो जैसे ही मैं सेलेक्ट करता हूँ लेट्स से ड्राइवर इन्फो, तो मैंने ड्राइवर इन्फो के ऊपर क्लिक किया। उसके बाद <clears throat> मुझे यहाँ पर सबसे पहले जो टाइम दिख रहा है, अगर आप इसको दोबारा से ऊपर नीचे करेंगे यहाँ पर ऐसे, तो आपको दिखेंगे कि ऑप्शन चेंज हो रहे हैं। ये आपका ड्राइवर अटेंशन लेवल है। बेसिकली यहाँ पर एक सेंसर है जो डिटेक्ट करता है कि आप गाड़ी में कॉन्टिन्यूसली कोई मूवमेंट्स कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, like you know turning the steering, indicators को ऑन ऑफ कर रहे हैं, तो उसको लगता है कि ड्राइवर अटेंटिव मोड में है। अदरवाइज ये जो है लेवल डिक्रीज होने लगता है और गाड़ी एक टाइम पे आके रुक जाएगी और पंद्रह मिनट आपको एटलीस्ट खड़ा रहना पड़ेगा, तब उस उससे पहले गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होगी। तो ये एक फंक्शन दिया हुआ है। उसके बाद <clears throat> इसको आप और स्क्रॉल करेंगे नीचे तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है ट्रिप ए। बेसिकली आप कितना गाड़ी चला रहे हैं तो आप ट्रिप सेट कर सकते हैं। फ्यू पीपल do it. जब आप इसको फुल करवाते हैं, कुछ लोग हमेशा इसको एक जैसा ही रखते हैं। यहाँ पर आपको दो ट्रिप्स मिलते हैं, trip A and trip B. ये आपका ट्रिप बी है। इसको रीसेट करने के लिए आपको सिंपली इसको प्रेस करना है। जैसे ये मेरी ट्रिप बी है, मैं इसको रीसेट करना चाहता हूँ तो मैंने इसको प्रेस किया और ये देखिए जीरो हो गई, तो ये रीसेट हो जाती है। अब आप इसके ऊपर दोबारा से क्लिक करेंगे तो आप मेन मेन्यू में आ जाएंगे। Then you have fuel info. Fuel info के ऊपर आप जैसे ही एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता है कि फ्यूल इकोनॉमी कितनी है। uh, जो रेंज है उसका मतलब ये है कि इतना गाड़ी अप्रॉक्सीमेटली अभी चल सकती है। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ। हाँ, तो वन एटी एट किलोमीटर्स का मतलब ये है कि गाड़ी जो है अभी इतना किलोमीटर चल सकती है। uh, जो एवरेज मेरी निकल कर आ रही है वो 14.1 के एम पी एल की है। इसके बारे में पहले भी मैं बात कर चुका हूँ। उसके बाद आपके पास है डी ई एफ लेवल। ये है आपका जो इसमें जिसको बोलते हैं यूरिया जो डलता है गाड़ी में, राइट, ब्लू वाला एक टैंक के पास एक ऑप्शन है, डी ई एफ भी उसको बोलते हैं। तो इसकी जो क्वांटिटी है वो हमेशा आपको रखनी है मेंटेन। ये टेन थाउजेंड किलोमीटर्स पे आपको रिफिल करना पड़ता है, बट यहाँ पर सेवेंटी नाइन परसेंट मेरा दिखा रहा है। मेरी गाड़ी टोटल चल चुकी है अभी अड़तीस सौ के आसपास, तो अभी ठीक है, बट नेक्स्ट सर्विस में जब जाएगी तो इसको मैं रिफिल करा लूँगा। Then fuel economy, D F level, I think these are only two options. Then दोबारा से जब इस बटन के ऊपर मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर, उसके बाद आप आ जाएंगे डिजिटल स्पीड में। नाउ इसके बारे में मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि मैं बताऊंगा कि क्यों दिया हुआ है। ये सिर्फ इसलिए नहीं है कि आप इसको डिजिटली देखना चाहते हैं, ये डायरेक्टली रिलेटेड है आपके क्रूज कंट्रोल से। तो इसके बारे में हम बात करेंगे जब मैं क्रूज कंट्रोल वाला वीडियो बनाऊंगा। Now let's click on this again and then उसके बाद आपके पास है नेविगेशन। नेविगेशन मतलब जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जो मैप्स आपने यहाँ इंफोटेनमेंट में चलाए हुए होंगे वही सेम मैप्स आपके पास यहाँ भी डिस्प्ले हो जाएंगे। कुछ लोगों को यहाँ देखना होता है, वहाँ देखने में उनका ध्यान डाइवर्ट होता है, तो उसके लिए यहाँ पर ये ऑप्शन दिया हुआ है। वापस से जाऊंगा, यहाँ पर आपको कोई अलर्ट अगर गाड़ी में आया हुआ होगा, फॉर एग्जांपल अगर आपको सर्विस का कोई अलर्ट आया हुआ होगा या कोई भी हीटिंग की इशू आ रही है या कोई भी अगर गाड़ी में कोई भी खराबी होगी तो आपको यहाँ पर वो अलर्ट जो है वो दिख जाएगा। Then you have settings. So settings में जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर Uh, सबसे पहले A F E auto reset, इसका मतलब ये है कि जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर तो इसके अंदर आपको तीन चीज़ें मिलती हैं, after ignition on, after refuelling. तो ये बेसिकली आपकी एवरेज कैलकुलेट करने के लिए है। मैंने इसको ऑफ किया हुआ है, इसका मतलब ये है कि जब से मैंने गाड़ी खरीदी है तब से अब तक मेरे को ओवरऑल ये कितना एवरेज दे रही है, जो कि 14 की मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर। आफ्टर इग्निशन मतलब जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे इंजन को, उसके बाद आपकी जो एवरेज निकल के आएगी जब तक आप ऑफ नहीं करेंगे वो कितनी होगी। एंड then after refuelling मतलब कि आप जब भी इसको रिफिल करवाएंगे, आप इसमें पेट्रोल या डीजल डलवाएंगे तो तब कितनी एवरेज निकल के आ रही है नेक्स्ट रिफिल तक, वो आपको यहाँ पर दिखेगी। Let's go back to the setting. Sorry, sometimes buttons ना थोड़े से, हाँ, okay, I need to press enter, sorry I am pressing something else. Okay, now then you have the passenger airbag. यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है पैसेंजर एयरबैग को ऑन एंड ऑफ करने का ऑप्शन। नाउ ऑफ इसको मत ही कीजिए क्योंकि ये हमेशा ऑन रहना चाहिए। This is very very important. And again हम इसमें जाएंगे, यहाँ पर है आपका ड्रॉनेस डिटेक्शन। तो ये जो चीज़ है वो सिलेक्टेड है, that means कि वही सेम चीज़ कि आप कितना अटेंटिव हैं गाड़ी को ड्राइव करते समय। आप इस ऑप्शन को ऑफ करना चाहते हैं तो ऑफ भी कर सकते हैं। उसके बाद T P M S auto learn, मतलब आपके जो गाड़ी के टायरों का जो प्रेशर है उसका जो उसके अंदर जितनी हवा है उसमें अगर कोई भी कमी आती है, आपका प्रेशर कम होता है, तो ये आपको ऑटोमेटिकली जो है वो <clears throat> आपको वार्निंग दे देगा कि आपको अभी इसमें हवा फिल करवानी है या एक टायर में कम प्रेशर है एक्सेट्रा। लेट्स सी के कोई और ऑप्शन इसमें दिया हुआ है तो, तो T P M S auto learn मतलब वो ऑटोमेटिकली जो है आपको डिटेक्ट करेगा प्रेशर को। नाउ ये जो है टायर फिल असिस्ट, मतलब जब आप इसमें हवा भरवाएंगे आप इसको ऑन ही रखिए, इससे करेंगे तो देखिए ऑफ हो जाएगा। इसको आप ऑन रखिए, ऑन मतलब जब आप टायर में हवा फिल करवाएंगे तो ये आपको बताता रहेगा कि कितनी हवा उसमें फिल हो रही है। सो अकॉर्डिंगली कुछ लोगों के पास वो डिजिटल वाले मीटर्स होते हैं, तो उनको पता नहीं लगता कि एग्जैक्टली कितनी हवा आ रही है नॉर्मली पेट्रोल पंप्स पे, सॉरी एनालॉग वाले मीटर जो होते हैं, not digital one, my bad. So analogue वाले में कभी कभी एक्यूरेट पता नहीं लगता, तो आपको क्या करना है कि आप इसको ऑन रखिए, तो होगा क्या कि ये आपको असिस्ट करेगा कि कितनी हवा जो है टायरों में फिल हो चुकी है। एक्चुअली मुझे इसको अगर आप थोड़ी देर यूज़ नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, इसीलिए मुझे बार बार मेन्यू में जाना पड़ रहा है। नाउ साउंड, यहाँ पर आप अपने इंडिकेटर का जो साउंड है उसको चेंज कर सकते हैं। तो टर्न सिग्नल साउंड है आपका, यहाँ पे तीन तरह के साउंड आपको मिलते हैं, जैसे ये पहला है, ये सेकंड है। I am not sure कि आपको ये आवाज़ आ रही है नहीं आ रही, बट मैंने आप, आप अपनी मर्जी का जो साउंड यहाँ पर चूज कर सकते हैं, कहने का आइडिया ये है, राइट। सो uh, उसके बाद हमको जाना है वापस मेन्यू में एंड um, Let's see what else is here. Tile assist, sound, clock type, this is basically आप एनालॉग क्लॉक रखना चाहते हैं, डिजिटल क्लॉक रखना चाहते हैं। So I like digital clock. इसमें वापस जाने का ऑप्शन मुझे कहीं कोई दिखा दिखता नहीं है, तो मुझे हमेशा नॉर्मली इसी को प्रेस करना पड़ता है। So let's go back here. Then you have factory reset. Factory reset मतलब आप सारी सेटिंग्स को दोबारा से वैसा करना चाहते हैं जैसा कंपनी आपको प्रोवाइड करती है, तो वो एक लास्ट ऑप्शन होता है जब चीज़ें मैसअप हो जाती हैं।
तो स्टीयरिंग और इसके आसपास के जो कंट्रोल्स हैं मैंने सारे आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। I hope this will help you. Push button यहाँ पर दिया हुआ है, इसके बारे में मुझे बताने की जरूरत नहीं है ऑफकोर्स, क्योंकि uh, सबको पता है कि ये स्टार्ट करने के लिए, बट डेफिनेटली uh, ये अभी रेड है और जब आप ब्रेक पर पैर रखेंगे तो ये ग्रीन हो जाएगा। दैट मीन्स कि कार आपकी स्टार्ट हो सकती है। नाउ नेक्स्ट वीडियो में मैं प्रॉब्ली कोशिश करूंगा कि आपको क्रूज कंट्रोल के बारे में बताऊं कि कैसे इसको यूज करते हैं, बट आज के लिए आई थिंक इतना काफी है। Thank you so much guys for watching this video. I hope मेरे वीडियो जो है वो हेल्पफुल हैं और आपको पसंद आ रहे हैं। अगर आपको लगता है कि आपको कुछ वैल्यू मिल रही है, please subscribe to this channel और एक थम्स अप दे दीजिए, because the more thumbs up it motivates me to create such more videos. Thank you so much. I see you very soon in next in next video. Take care of yourselves. Goodbye.